बच्चों, वीडियो में आप देख सकते हैं कि नीली और काली जो सरल रेखाएँ दिख रही हैं वो आपस में समांतर हैं। इन समांतर सरल रेखाओं की प्रवणता का अध्ययन करें तो ये पता चलता है कि ये जो प्रवणताएँ हैं इनकी बराबर होती हैं। अतः हम ये कह सकते हैं कि दो सरल रेखाएँ की प्रवणताएँ अगर बराबर हों तो वे समांतर होती हैं। साथ ही आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे कि एक लाल रंग की जो सरल रेखा है वो नीले सरल रेखा से लंबवत है, अर्थात उनके बीच का कोण 90 अंश का है। ये जो परस्पर लंबवत रेखाएँ हैं इनकी प्रवणताएँ इस प्रकार होती हैं कि उनका गुणनफल माइनस वन के बराबर होता है।
आइए अब देखते हैं समांतर रेखाओं के लिए प्रतिबंध क्या होता है। M1 और M2 प्रवणताओं वाली दो रेखाओं के बीच का कोण, मान लेते हैं वो थीटा है, वो इस प्रकार है कि tan theta बराबर m2 minus M one बटे one plus M one M two की एब्सोल्यूट वैल्यू ले रहे हैं। यदि रेखाएँ परस्पर समांतर हैं तो उनके बीच का कोण शून्य अंश के बराबर होगा, अर्थात थीटा बराबर शून्य डिग्री। इसका अर्थ यह हुआ कि tan theta का मान शून्य होगा। अतः m2 minus M one बटे one plus M one M two का मान भी शून्य होगा और यह तभी संभव है जब m2 minus M one बटे one plus M one M two का अंश अर्थात m2 minus M one का मान शून्य के बराबर है। इससे हमें ये एक प्रतिबंध मिलता है कि m1 और m2 दोनों बराबर हैं। अतः हम ये कह सकते हैं कि दो रेखाएँ परस्पर समांतर होंगी यदि दोनों रेखाओं की प्रवणताएँ बराबर हैं। आइए अब लंबवत रेखाओं के प्रतिबंध की बात करते हैं। आपने पहले देखा है कि tan theta का मान m2 minus M one बटे one plus M one M two की एब्सोल्यूट वैल्यू है, जहाँ m1 और m2 रेखाओं की प्रवणताएँ हैं जिनके बीच का न्यून कोण थीटा है। अब इस tan theta की इस वैल्यू से हम cot theta की वैल्यू भी निकाल सकते हैं, क्योंकि cot theta और tan theta एक दूसरे के व्युत्क्रम त्रिकोणमितीय अनुपात हैं, तो cot theta बराबर one plus M one M two बटे m two minus M one की एब्सोल्यूट वैल्यू होगी। यदि दोनों रेखाएँ परस्पर लंबवत हैं तो थीटा का मान 90 अंश के बराबर होगा। इसका अर्थ यह है कि cot theta का मान शून्य होगा। अब cot theta का मान रखने पर हम पाते हैं कि One plus M one M two बटे M two minus M one बराबर शून्य, और ये तभी संभव है जब हमारा अंश शून्य के बराबर है, अर्थात one plus M one M two बराबर शून्य। और यहाँ से हमें वो प्रतिबंध मिलता है कि M one multiplied by M two is equal to minus one. अतः हम ये कह सकते हैं कि दो सरल रेखाएं परस्पर लंबवत होंगी यदि उनकी प्रवणताओं का गुणनफल माइनस वन के बराबर हो।